जिला परशद की 23 दुकानों के आवंटन पर बोले आवेदत की गई धांदले डीडी सी बोले पूरी पारदर्शिता से हुई लॉटरी जिला परशद की 23 दुकानों के आवंटन में गड़बड़ी की सिगाय डीयन से कुछ समवेद को नो लिखे तोर पर किया है इसके बाड़ आवंटन के प्रकरिया की सिस्टम पर सवाल खड़ा हो गया है बुदवार को विद्यावहūवन शिभागार में लॉट्री की प्रकरिया पूरी गई थी जैसे ही अर्लिस्ट चर्च पाया गया आवेदुकों की भोस हुल गया इसके बाद सिस्टम पर सवाल खड़ा हो गया उनका आरोप सीधे सीधे था कि जब तेज दुकानों के अवंटन में इस चांदिनी कुमारी ने अवंटन के लिए अपलाई नहीं किया तो कैसे उनका लिस जैस टीम के तीन सधश्यों में सामिल जिला सांखे की पदादिकारी मोती कुमार दिवाकर्ट एवाड रजन पदादिकारी विजय कुमार और बाल संक शनिकाई के अदिकारी विनोत कुमार सदर कच्टियो लालं और जोटी नाद इस देखरेक में लोटरी कराय गया था डीडीजी ने कहा कि पुरी निस्पक्षटा के साथ वीडियो रिकॉर्डिंग करा कर दुकानों का अवंटन किया गया है किसी प्रकार की गर्वडी नहीं हुई है आवेदकों ने लौटरी के प्रक्रिया में सामिल होने के लिए 50-50,000 रुपे का ट्राफ्ट बनवाया था उस में चांदनी कुमारी का जिए पूरा मामला और क्यों आप दुकाना वंटन में गड़वडी की बात का रहा है जिला दिकारी डीडीजी ओफिस के तरा दुकान निर्वीद दुकानों के लिए दिकाले गया था फॉरम जिसमें फॉरम के लिए 50-100 का डीडी और फॉरम भरने किया गो मगर जिन लोगों की सूची दी गई थी डीडीजी ओफिस द्वारा कि इन लोगों ने एक से लेकर एक चीज तक फॉरम भरा है उसमें एक नाम चांदनी कुमारी है जिनका फॉरम सापित नहीं देखा रहा है अता आप सभी से निवेदन है कि इसकी जांच की जाए लिस्ट साथी हुए डीडीजी ओफिस में क्या नाम आपका मेरा नाम मोहमद सिकंदर है कहां घर है मेरा अबरपुल घर हुआ